नमस्कार जी नेचुनल फार्मिंग की तरफ यदि हम कदम बढ़ा रहे हैं और उस दिसा में हम बात कर रहे हैं इसलिए वीडियो में हमने ट्राइकोडर्मा की डिटेल्ड में बात की उसके सांटिफिक जो बेसिस हैं उनके उपर बात की आप लोगों ने खुब पसंद किया और आप लोगों की डिमांड पर ही मैं अभी शुडो मॉनास के बारे में एक डिटेल्ड सेंटिफिक वीडियो बना रहा हूं और यह वीडियो देखने के बाद मुझे लगता है कि शुडो मॉनास के बारे में आपकी मतलब बहुत ही आप को यह बहुत ही रोचिक जानकार इसको पहले समझना जरूरी है हम खेती में क्या अप्लिकेशन से उनकी बात करेंगे पहले इस चीज को समझना ही है क्या बला और कैसे काम करता है सबसे इंपोर्टेंट यह तो एक ग्राम नेगेटिव बेक्टीरिया है यानि जीवानू है यह एक और इसकी साइज देखे त इसको पॉपर जिवीत रहता है उन्हें जो रशाहि निकलते हैं आध के उपर यह जिंदा रहते हैं उपर यही्योंनी में और यह वाल रह सकता है यह जमीन में अ मुबर नहीं बना सकता भरी बद्ट बेर मिलग कश्वच्राइब करने कि मैं पाश्रouch कर निए कह लिए यई फानी बशार्श कें सोगता है पानी में मिट्टी में जड़ के आवच असपास कर सकता है कि इसका सभस आप वह है बिमारीय को चुन्ट्रोल करने में वह कैसे यह एंटी वैसिस इसका मोड ऑफ एक्षिन जो होता है यानि कि यह अपनी जो आपका शुडो मॉनास है अधरसल शुडो मॉनास कोई एक बैक्टिरिया नहीं यह बैक्टिरिया का ग्रूप बैक्टिरिया में लब काफी उसम कुछ रादपन कर रहे तो जो पर मॉनास होता है वह फॉप आपका ट्रोवाय शुडो मॉनास होता है यह निकालता है जिसमें कई स्सुने मोराएबस मेटाबो मेताफ निकालता है उसकी वजह से चले सो को एक्लीए वांटी फंगल होते हैं Șct Virginia तो के जी आपकी आपक्छ Sell तो जाधत तर बड़ा पड़ा है इतनी फपुन जनीत रोगों को एक रहा है जिसकी कोई अधनी और कैसे वह यह से केंड्री अपने पेटाब लोइट निकालता है उसकी वज़से वह फंगल डिजीज और बेक्टिरिया से भी तु में काम करेगा चणे में काम नहीं करेगा है सब फसलों में और आप इसको दे सकते हूं और आपके फंगस की प्रब्लम बेक्टिरिया से कोई भी विमारी और यह उसको और निमे यह बड़ा यूजफूल है और इसका मेकनिजम यानि अपनी बोड़ी से सेकेंडरी मोटा मेटाबलोइट निकालता उसकी वज़े से यह जो आपके फंगस बेक्टिरिया और निमेटोड खतम होते हैं इसके लावा यह सीन प्रोड्यूस करता है हाइड्रोसाइनाइड यानि एक टाइप का जहर जो पोडो के लिए पोजिटिव है बेनिफीशल है और रोग फैलाने वाले आपके फंगस बेक्टिरिया और मैट अनिमेटोड के लिए वह एसीन जो हैड्रोसाइनाइड है वह निकालता है जहर है जिसकी वज़े से आपके वह रोग फैलाने वाले है कि दें कि खुदरत का क्या गजब करिश्मा है कि जो एटसी इन प्रदक्शन जो होता है उस शुड़ अध्याग में दे दिया उसकी जड़ में तो ऑसीन प्रडेक्शन करता हूँ तो डिपेंट करता कितना होगा ऐस चीन कितना प्र kilos होगा यह इस दीपैंट करता है कि वो पोदय की स्पीसीज कॉन सी गेहु है तो गेहु जैसे इसमें के सा जेसे गेहु है इसके कोई बिमारी बेठा है उसको मेसेज मिला है कि वही पोदे में बीमारी आ गई है और आप एसीन प्रेक्शन करो तो वह आपका वह आपका शुड़ो मुनास प्रडूज करता है वह आपका पेथोजन मरता है कुद्रत ने क्या खतरनाक सिस्टम प्लांट को दिया कि उसके प्लांट के यह ने प्लांट है नेचुरली गरोव कर रहा है प्राकरतिक तरीके से हमने बहुत ज्यादा पेस्टिश है इसमाल के जमीनों खराब नहीं किया है तो पोधा के बिमारी किड़ा लगा है बिमारी लगी है तो वह सिगनल वेजेगा अपनी जड़ को जड़ ऐसा एमिनवेशिट और डिक्रिप्शिप्शन में उस पेपर का लिंक देदूंगा पड़ लेना श्युडो मोनास का दो दूसरा फाइदा पोदों में है वह है कि यह जो रोग पैदा करने वाले पेथोजन्स हैं रोग कारक हैं उनके साथ कमपिट्शन करता है किसके लिए न्यूट्रेंट और स्पैस के लिए क्ईक्स करेगा जगा इंध्यकर बिषसन करेगा हर किसी सुक्सम्जीव को जमीन के अंदर उसको पोदें कि जड़ के आज पास मील जाता है नमी मिल जाती है ऑक्सीजन नूटपि न्यूट्रियंट्स मिल जाते हैं तो वो जड़के आज पास रहना पसंद करते हैं इस पेस के लिए कंप्रिशन होता है लेकिन क्योंकि यह कार्मिनिक प्रदार्थ पर मिल्टिप्लाई करते तेजी से बढ़ता है तो उनको जड़के ऊपर कोलोनिया बनाता अपनी और उनको नहीं देता शुड़ो मुनास रोक पैदा करने वालों को और उनको नहीं आने देता यहीं फैल जाता हुआ एक फाइदा दूसरा जो न्यूट्रियंट्स के इसका जो पहुत यूनिक फाइदा है वो यह है कि यदि आप शुड़ो मुनास अप्लाई करते और आपकी सोयल मे ठीक-ठाक मातरा में शुड़ो मुनास है तो यह साइडरोफ फ़ॉर्स बनाता है साइडरोफ फोर्स यानि अप टर्मिनोलोजी में ना उल्ज़र फॉर्स मतलब एक कारबनीक परदार एक चिलेटिंग अजेंट बनाता है जैसे मैं बता हूँ यह वह साइडरोफ फॉर्स क पाफरी में नहीं होगा तो जिन सुक्सम रोग पैदा करने वाले सुक्सम जीओं को लोहा चाहिए उनको नहीं मिलेगा और यह साइडरोफोर्स जो इसने साइडरोफोर्स बनाए है शुडव मुनास ने यह इस लोहे को सिरफ पौदे की जड़ को लाके देंगी और जड़ को इसे पौदे ले लेगा तो मतलब को यह कि जी सुढ़ांत को यह प्रियाप्त लोहामिलता है तो यह तो आपको फिलियां भी तो इलियां की आई एक तो यह कि जैसे आयरन पोदों में को मिल ही नहीं पाता है कितनी जमीनों में डेफिशेट है छुट्टा की है और है और आपके पर आइडरें की दिकत नहीं आगी और कितनी पेपर ऐसे बरे पड़े हैं जिन में यह बताया सब्सक्राइब करता है और न्यूट्रियंट के लिए पैथोजन से रोग पैदा करने वालों से कंपेशन करता है और न्यूट्रियंट पोदे को लाके उपलब्द कराता है और यह भी रिपोर्टेड है कि यह नहीं के आस पास ही रहता है यह इंट्राशेलूलर जड़क में अंदर जाके अंदर जाके वहां भी रहता है और एक चीज मैंने पीछे में मिस्कर दी यह इंजाइम से निकालता ह उसको तोड़ देता है और वहां खतम हो जाता है यानि एक हमने देखा कि यह भंगस को बेक्टीरिया को निमेट्योड को अपने कुछ मेटाबलोएट्स निकालके सीन वगेरा प्रडूज करके उनको मारता है पोदे को न्यूट्रियंट ज्यादा देता है इस्पेसली आयर देख रहे होंगे एक मिलब यह रोड़ शेप का होता है से पूंच सी होती है उसकी वज़े से इसका किमो टेक्टिक नेशर का होता है पोदा कुछ ऐसे अपनी जड़ से मतलब इसको लुबाने के लिए ऐसे एंजाइम सिक्रेट करता है एक्जूडेट निकालता है यह हार्मोन दो कोई जरूत नहीं है यदि आपके जमीन में प्रियाप्त मात्रा में शुड़ो मुनाश है तो वह सब देने की आपको जरूत नहीं इसके अलावा यह इंडू सिस्टेमेटिक रेस्टेंस देता पोदे को यानि कि यह आपके पोदों प्रियाप न्यूटेंट द पोदा एडवर्स कंडिशन में भी आपका वहां रह सकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी अप्लिकेशन के तरीके का मल्टिप्लिकेशन का तरीका वह सब चीजे बताऊंगा आप कमेंट में लिख सकते हो आपको एडिशनल कोई जान करी चाहिए वह एक वीडियो हम सकते हैं कि सेलेट के का मिला विख और म्ला सकते हैं कि नहीं कैसे मिलाएं क्या मिलाएं उसके पारे में हम बात करेंगे 110 जान का इक लगी होगीуч्लिट हुर 94